दोस्तों क्या आप जानते हैं कि आखिर क्यों साल में सिर्फ एक दिन खुलता है, ये मंदिर वो भी नाग पंचमी पर उजजैन का नाग चंदरेश्वर मंदिर एक महत्वपून और अध्वितिय मंदिर है जो महाकालेश्वर मंदिर परिसर के उपर स्थित है यह मंदिर साल में केवल एक दिन नाग पंचमी के दिन खुलता है, इसके पीछे कुछ प्रमुख कारण है पौरानिक मान्यता के अनुसार, इस मंदिर में स्थित नाग चंदरेश्वर मूर्ती बहुत शक्तिशाली है और उनके दर्शन करने से भक्तों को विशेश आशिरवाद प्राप्त होता है, नाग पंचमी के दिन भगवान शिव और नागों की पूजा का विशेश महत्व होता है इसलिए यह मंदिर इस दिन खोला जाता है इस मंदिर में स्थित नाग चंदरेश्वर की मूर्ती दुरलग और अनोखी है, मूर्ती में शिव को नागों के साथ दिखाया गया है जो अन्य किसी मंदिर में नहीं है, इसलिए इसे विशेश अफसर पर ही दर्शनों के लिए खोला जाता है मंदिर का वातावर्ण रहस्यमय और दिव्य माना जाता है, साल में एक बार मंदिर खोलने से इसका पवित्र और विशिष्ट माहौल बना रहता है सालों से यह परंपरा चली आ रही है कि मंदिर नाक पंचमी के दिन ही खोला जाएं, यह धार्मिक और सांस्कृतिक परंपरा का हिस्सा है जिसे स्थानिय लोग और भक्तजन बड़े श्रधा और आस्था से निभाते हैं इन कारणों से उच्जयन का नाक चंद्रेश्वर मंदिर साल में केबल एक दिन नाक पंचमी के अफसर पर भक्तों के दर्शनार्थ खोला जाता है अगर आपको ये विडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना न भूले